केजरी वाल उद्धो धाकरेंची बेट गेना साथी गेले तान याता दो गेई पत्रकार परिश्वत गेता है ठेट जवै अजय कर दो एफ़ गे पत्रकार परिंगला खना संoney मंद利 में जब प्रिंख गेई गेट में जब ज είναι के सिर्ष गेएक । गंढ़ के विए गंविपोन आ ला पहिए पालज़ सकता एग eerste यहा पिंद दोकोई के लाव की के वजब तो से हता हुआ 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 यह हुआ हुआ। माकली जनीर की एंप दो कि यह बंदी काम आयार कि शुरू करते हैं हम लोग शुरू करते हैं आज मुझे खुशी है अर्विंग आये हैं मान साब आये हैं अपके ज़सबा की मेंबर जी इनका मैं स्वागत कर रहा हूँ और क्यूं आये अलग बताने क्या आवश्यक्ता नहीं है बहुत दिनों से हम मिलना चाहते थे और बीच में मैंने जैसे कहा कि पूरे देश में से जो प्रमुप नेतागण है वो संपर्क करना चाहते हैं कर भी रहे हैं मेरी बात हो रही है मेरी बात हो रही है और अपने देश को अधिक मजबुत बनाने के लिए हम मिलकर क्या कर सकते हैं यही हमारे बीच में जो विचार धारा कहते हैं वही विचार धारा है कि देश को अधिक मजबुत कैसे बनाए मैं तो हमेशे आपके साथ बाते करते रहता हूँ आगे भी करूंगा लेकिन मैं अर्विन जी को करूंगा बिंति करता हूँ कि अर्विन जी आप आए हो आप बते सब लोगों को मेरा नमस्कार सबसे पहले मैं उधव जी का बहुत बहुत शुक्रियादा करता हूँ कि आज उन्होंने मुझे भगवन्तमान साब को संजय सिंग को रागव चड़ा जी को हम लोगों को अपने निवास्थान पे चाय पे अमंत्रित किया और उनके साथ काफी विश्यों के उपर चर्चा हुई उधव जी से मिलने का मेरा बहुत दिनों से मन था खासकर करोना के दिनों में मुझे याद है कि जब करोना पीक पे था उस वक्त हम सब लोग एक दूसरे से सीख रहे थे और जिस तरह से उधव जी ने और उनकी सरकार ने बॉम्बे में औ और पूरे महराष्टर में करोना को कंट्रोल किया को बहुत काविए था और जिजे ये करिनी में उत्वी संपोच लिए कि हम दिल्दी के रहों ने वंबे से और नहरुच से बहुत कुछ भी इनकी कई सारी प्रैक्टिसेज होती थी जो कि बहुत अच्छी थी इनको हम दिल आज मुझे इसे मिलने का पूरे परिवार आदिति जिसे मिलने का सौभा के फ्राफ दुगा और हमने बहुत सारी चीजों के उपर चर्चा भी की आज देश के जो हलात हैं उनके उपर हमने चर्चा की आज देश का युवा जो है वो बेरुसदारी से बुरी तरह से द्रस्त है बड़ लिखके लोगों को बच्चों को नौकरी नहीं मिल रही है बड़े-बड़े उनसे मादे किये गए थी कि दो करोड़ नौकरी देंगे, चार करोड़ नौकरी देंगे बच्चों को नौकरियां नहीं मिल रही है और युवा जो है दर-दर की ठोक्रे खारा है लोगों के घर का खर्चा नहीं चल रहा इतनी महँगाई हो गई है इतनी ज्यादा महँगाई हो गई है कि लोगों को अपना आमदली बढ़नी रही है और लोगों का खर्चे बढ़ते जा रहे हैं चीजे महँगी होती जा रही है जिस तरह से मौजूदा केंदर सरकार कुछ चंद पूजी पतियों को फाइदा पहुचाने के दिए एक तरह से पूरे देश को गीर भी रख रही है, सारे देश के संस्पानों को बेचती जा रही है अब एक बहुत बड़ा आज सुनने में आए कि L.I.C. जो है वो L.I.C. भी अपनी देदे घाटे में जाने लगेगा करोड़ो करोड़ो लोग जिंदों को ने अपने बूरी जमा पुझी L.I.C. के अंदर जमा कराई थी उन लोगों को क्या होगा इन कई सारे विश्यों के उपर चर्चा हुई देश के गंबीर हालात के उपर चर्चा हुई हमारा देश तब ही आगे बड़ेगा जब हम एक दूसरे से सीखेंगे हमें एक दूसरे से लड़ना नहीं है हमें एक दूसरे से सीखना है इस देश की जितनी भी समस्या है, उन सारी समस्याओं का समधान कही ना कही देश के अंदर है, पर यह है कि हम आपस में मिलते नहीं, आपस में चर्चा लिए दरते हैं, तो मुझे बहुत अच्छा है कि अज चर्चा होई बहुत और हम इसको अब आगे मिलते रहेंगे और इस पंजाब और महाराश्च्रह का बहुत गेरान आता है राजजादी के सब्धों भी रखेख से पंजाब से उत्युराश्गृ गुना से थे तो वो कट्थे देश के लिए अजादी के लिए लड़ाई लड़ रहे थे तो बीर उमाओं की भूमी है महाराश्च्रह और महाराज चुछा फंडाल, चल्द शेकर यार्वापी से तो सब इकट्टों होके देश के इजादी के लिए लग रहे थे उन्हें यह नहीं कहा था कि उनको कदाचि जिन्ता नहीं थे जादी आएगी जाना उनको चिन्ता ये थी के जादी के बाद देश को जात हो जाए तो इस देश की अजादी बहुत महिंगी मिली है वो प्रीक में नहीं मिली बहुत बड़ी-बड़ी कुरवानिया वहारे जो उर्फे हैं हमारे व्यूसुड़ों ने दिय हैं तो उस आजादी को कैम रखना है हमा वह बॉडर स्टेट हैं, हम हमारे जवान सीना तान के खड़े हैं, तो देश कैसे आगे बड़े, इस देश को दुनिया का नंबर वन देश कैसे बनाया जाए, सोने की चिडिया जो देश को कहा जाता था, और उस चिडिया का जो पूरा मैं कहता हूं कि एक एक पंक नोचकर, क क्रोडपतियों के नाम भी आ रहे हैं कि वो देश शोड कर भाग रहे हैं, तो हमारा देश हर किसम का मौसम है, हमारे पास मारूथल है, हमारे पास दर्या है, समुंदर है, कोल है, तेल है, बस सची नियत वाले लोग अगर कठे हो जाएं, तो इस देश जैसा धरती पे कोई देश नहीं है, तो पूरे देश के 130 क्रोड लोगों का जो कल्यान कैसे हो, हर घर को, हर घर के चूले को जो है, वो आटा मिले, हर घर में आग जले चूले में, रोजगार मिले, और तरक्की हो, तंदरुस्ती हो, इस बात इस इन मुद्बों पे बात हुई और अच्छा लग इस देश में एक पाटी है, जो 24 घंटे चुनाव की सोचती है, हम 24 घंटे चुनाव की सोचते हैं, हम देश की सोचते हैं, हमारे सामने देश है, हमारे सामने इस देश के बेरोजगार युवा है, हमारे सामने किसान है, हमारे सामने वो ग्रहनी है, जिसका पती हर महीने पैस अगले दस दिन कैसे बीतेंगे उन मुद्दों के उपर चर्चा हुई जब चुनाव आएंगे चुनाव की भी चर्चा करेंगे पर हम उस पार्टी की तरह 24 घंटे चुनाव की बात नहीं करते हैं अर्विकी अर्विकी प्रिजेंट पॉलिटिकल स्नेरियो महाराज में चल रहा है इसमें आपका इंडाम्स हुआ है खुछ को अफिस प्रश्च से लेख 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 इस पे मैं एक ही चीज़ कहूंगा अभी पिछले दिनों जो कुछ घटना क्रम धटा उद्धव जी की पार्टी की चोरी हो गई उनका सिंबल चोरी हो गया उनका नाम चोरी हो गया उनका सारा जो था वो सब चोरी करके ले गए पर मैं एक ही चीज़ कहना चाता हूं इनके पिता जी शेर थे और ये शेर के बेटे हैं तो पूरा महराश्टर इनके साथ है और मैं पूरी उमीद करता हूं कि सुप्रीम कोट से इंको न्याय भी मिलेगा और मेरा अपना मानना है कि ये सारे आने वाले चुनाव जो हैं वो स्वीप करने जा रहे हैं उदर फाकरे में तो सर आपने सोच रहे हैं कि आने वाले समय में आपर माराश्य में चुनाव लड़ते हैं तो दो जी के साथ आप अलाइंस करेंगे जब चुनाव आएगा आपको सारी बाते बताएंगे मैं क्या बता हूं यह तो आप उनसे पूछिए गुंडागर्दी के सिवा उनको कुछ काम नहीं आता है अगर वो इतना देश की जिम्मेदारी उन लोगों को दी हुई है अगर वो देश के वारे में सोचें तो देश बहुत तरक्की कर सकता है चारो तरफ गुंडागर्द यह इस देश आगे नहीं बढ़ता हम आपस में क्यों लड़ते हैं हम आपस में इतनी गुंडागर्दी क्यों कर रहे हैं यह जब दिल्ली की जनता ने 134 सीट हमको दी 104 सीट उनको दी तो मेर तो हमारा ही बनना चाहिए धाई महीने से मेर ही नहीं बनाया डिप्टी मेर तो ह हमारी होने चाहिए बनाई नहीं रहे रोज लड़ते हैं बताओ मेर का चुनाव कराने के लिए अगर हमें सुप्रिंग कोट जाना पड़ेगा तो दुख की बात है विपक्स के लेता लगाता अरूब करने के सेंट्रल एजनसियों का इस विशेंपे आपकी उद्वजी से क कायर लोग इस्तिमाल करते हैं एडी और सी बिया और यह सारी एजनसिज का इस्तिमाल कौन करता है कायर लोग करते हैं करने दीजिए उनको उन्हें से डर लगता तब ही तो करते हैं आपके घर एडी नहीं आई आई आपके घर सी बिय नहीं इनके घर आती है मेरे घर आती है परसु किया रहे हैं मनी सिंधिया को गिरफ कर ले हमें कोई फरक नी करते जनता देख रही है जंद अंत्पंत में सच्चाई की जीत होती है जूट-जूट होता है सच्चाई की जीत होती है देखिए आप लोगों के पास यहां पहलत सुचनाएं हैं पंजाब का जो शोशल बॉंडिंग है उस पे बोलियां भी चली दस साल बंबी भूटे लेकिन पंजाब का जो भाईचारा है आपस में वो लोग मिलके रहना पसंद करते हैं आमन शांती वाला हमारा स्टेट है और बहुत बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज आप वहां पे इन्वेस्ट करने लगी हैं क्योंकि पहले किसी खास फैमली के साथ एमोजी होता था अब पंजाब के 3 क्रोड लोगों के साथ जो है वो एमोजी हो रहा है पंजाब को नंबर बन स्टेट हम बनाने में अपनी तरफ से अमारी गरंटी थी तब अरबन जी और हम सारी टीम चुनाब परचार कर रहे थे तब हम गरंटीज दे रहे थे इजली भूस की गरंटी प्चे मलाजे हो पक्के करने की गरंटी रोजगार की गरंटी तो मैं तो मतलब यही कहूंगा कि लंबे सफर को मीलों में मत बांटिये, कौम को कभीलों में मत बांटिये, एक बहता दरिया है मेरा भारत देश, इसको नदियों और जीलों में मत बांटिये जीलों मत बांटिये, कौम के लिए गया को मानतिये नदियों मत बांटिये, के लिए आपलशा काले।